नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। मेरा नाम है अनिरुद्ध और इस वीडियो में हम पॉलिटी के करंट अफेयर्स को कंटिन्यू करने वाले हैं जो कि हमने ऑलरेडी शुरू कर दिए थे। मैं आशा करता हूं कि आपने already set number one and set number two को देख लिया है। पहले के दोनों सेट्स में हमने बेसिकली जुडिशरी के साथ जुड़े हुए टॉपिक्स को डिस्कस किया है, जो कि हमने इनफैक्ट कंप्लीट भी कर दिया है। अब इस पर्टिकुलर सेट में, that is set number three, हम डिस्कस करने वाले हैं जो टॉपिक्स जुड़े हुए हैं संसद के साथ, यानी कि जो टॉपिक्स जुड़े हुए हैं पार्लियामेंट के साथ, या फिर इवन आप कहिए स्टेट लेजिस्लेचर के साथ जुड़े हुए टॉपिक जो हैं उनको भी यहाँ पर कवर किया जाएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जिस हिसाब से रिस्पांस मिल रहा है, मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आगे जाकर आप इस पर्टिकुलर क्रैश कोर्स को और भी अच्छा रिस्पांस देंगे और अपने बाकी दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करेंगे। So right, let us begin. Lecture की पीडीएफ्स, जो भी आपके मेरे पुराने लेक्चर्स हैं उन सभी लेक्चर्स को आप यहाँ पर से इनकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और ये वाले लेक्चर की पीडीएफ भी आपको इस पर्टिकुलर टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करवा दी जाएगी। राइट, सो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके साथ ये सारे टॉपिक्स डिस्कस करने वाला हूं। देखिए, सबसे पहला टॉपिक जो कि हम आपके साथ कवर करने वाले हैं, that is the topic of question hour. और इस साल आपको मालूम होगा 2020 में जब सेशन हुआ था, मानसून सेशन हुआ था, उस टाइम पे क्वेश्चन आवर को हटा दिया गया था। और क्योंकि इस चीज़ को हटाया गया था, ये बहुत चर्चा में रहा, बहुत सुर्खियों में रहा कि एग्जैक्टली यहाँ पर ये क्यों हटाया गया, क्या इसकी वजह रही एंड सो ऑन। तो हम बात करेंगे इसके एकेडमिक एंगल से कि एग्जैक्टली क्वेश्चन आवर क्या होता है, क्या इसकी महत्वता होती है, कहाँ से इसको लिया गया है, कहाँ पे इसके बारे में चर्चा करी गई है नहीं, एंड सो ऑन। और इसी के साथ जुड़े हुए दो और छोटे टॉपिक्स हैं, types of questions and the topic of zero hour. इन दोनों के बारे में चर्चा भी इसी के संदर्भ में करी जाएगी। अगला टॉपिक हम बात करेंगे एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में। एंटी डिफेक्शन लॉ अगेन ये चीज़ भी सुर्खियों में रही थी बिकॉज ऑफ द मणिपुर, जो पूरा का पूरा असेंबली में तीन चार एम एल एस को डिस्क्वालीफाई किया गया था। I am not very sure कि तीन चार थे या अधिक थे, लेकिन हाँ कुछ एम एल एस को यहाँ पे डिस्क्वालीफाई किया गया था मणिपुर के स्पीकर के द्वारा, मणिपुर असेंबली के स्पीकर के द्वारा, जिसके चलते फिर से ये वाला कानून एक बार सुर्खियों में रहा। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। दल बदल विरोधी कानून बेसिकली ये क्या होता है, आ, किस संशोधन के थ्रू इस पर्टिकुलर कानून को हमारे संविधान में लाया गया था और इसकी कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें। Then we will talk about the no confidence motion, जो कि अगेन एक राज्य सरकार के साथ संबंधित है। केरला गवर्नमेंट के खिलाफ जो पिनराई विजयन जी की गवर्नमेंट है, जो कि केरला के सीएम हैं, उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन को शुरू किया गया था। वो अलग बात है कि वो मोशन वहाँ पर वो पास नहीं हो पाया, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को रिज़ाइन नहीं करना पड़ा था। तो इसके बारे में बातचीत करी जाएगी, इसके क्या मायने होते हैं, इसके क्या मतलब होते हैं, इसको लेके UPSC again no confidence motion, anti defection law, इन दोनों चीज़ों को लेके यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है पिछले पाँच सालों के अंदर अंदर। Then we will also talk about breach of privilege, another very important topic जिसको लेके अगेन यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है। और यहाँ पर ये वाला जो टॉपिक था ये भी एक लोकल स्टेट गवर्नमेंट के हिसाब से ही महाराष्ट्र गवर्नमेंट के अंदर इस टॉपिक को उठाया गया था, जिसके चलते अगेन ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, प्रिविलेजेस क्या होती हैं, विशेष अधिकार क्या होते हैं, पार्लियामेंट को दिए गए प्रिविलेजेस क्या होती हैं, उसके बाद आपके सांसदों को दिए गए प्रिविलेजेस क्या होते हैं, दोनों के बारे में ही बातचीत करी जाएगी। अंत में कुछ छोटी मोटी टिटबिट्स इन न्यूज़ के बारे में बातचीत करेंगे, जिसमें कि we will precisely talk about office of profit, ठीक है, जो आपका लाभ का पद होता है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या होता है, इसको लेके यूपीएससी ने क्वेश्चन जस्ट हाल ही में 2019 या 2020 में पूछा था। So this is also a very very important topic. So हम यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंट टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। Let us begin the discussion with a very simple question. With reference to functioning of parliament, parliament के संसद के काम करने के तरीके के संदर्भ में consider the following statements. Unstarred questions are answered orally and starred questions are answered in the written form. तो unstarred questions are answered orally, यानी कि जो क्वेश्चंस के सामने स्टार नहीं लगा होता उनको आपको जुबानी जवाब देना पड़ता है, और जो स्टार्ड क्वेश्चंस होते हैं उनका जवाब आपको रिटन फॉर्म में देना पड़ता है। Zero hour is an Indian parliamentary innovation and mentioned in the rules of procedure, ठीक है। तो दिस इज दोनों ही दोनों जो ऑप्शंस यहाँ पे दी गई हैं वो स्लाइटली टफ ऑप्शंस आपको दी गई हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों ही दोनों क्वेश्चंस में, दोनों ही दोनों ऑप्शंस में आपको दो दो चीज़ें पूछी गई हैं। Which of the above statements is or are incorrect. सबसे पहली बात तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वैसे यूपीएससी में जब भी आप अपीयर करते हैं तो इनकरेक्ट को जनरली इटैलिक्स में और बोल्ड में रखा जाता है, बट मैंने यहाँ पे नहीं रखा। स्टिल आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर इनकरेक्ट पूछा गया है तो आपको उसको सबसे पहले तो स्टार मार्क कर लेना है कि मुझे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में इनकरेक्ट का ही जवाब देना है। नाउ देखिए, जो अनस्टार्ड क्वेश्चंस होते हैं उनका जवाब ओरली नहीं दिया जाता, बल्कि जो स्टार्ड क्वेश्चंस होते हैं उनका जवाब ओरली दिया जाता है। जो अनस्टार्ड क्वेश्चंस होते हैं इनका जवाब रिटन फॉर्म में दिया जाता है। सो फर्स्ट आपका जो क्वेश्चन है ये इंटरचेंज की हुई है चीज़ें, इसका मतलब ये वाला हो जाएगा फॉल्स, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि जो स्टार्ड क्वेश्चंस का जवाब ओरली दिया जाता है इसका मतलब काउंटर क्वेश्चंस भी सामने से आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी एक ए इंसान ने बी इंसान से एक ओरल क्वेश्चन पूछा, ठीक है, बी इंसान ने उसका जवाब दिया, लेकिन ए इंसान उससे सहमत नहीं है, तो ए इंसान उससे काउंटर क्वेश्चन पूछ सकता है। ये लेकिन किस केस में होता है?
ये होता है केवल और केवल स्टार्ड क्वेश्चन के केस में, अनस्टार्ड क्वेश्चन के केस में ऐसा नहीं होता है, right. Now coming to the second part, ये क्यों गलत है? Zero hour is an Indian parliamentary innovation and mentioned in the rules of procedure. देखिए दो तरह के आवर्स होते हैं, सबसे पहला होता है क्वेश्चन आवर और दूसरा होता है जीरो आवर। तो जब आपके पार्लियामेंट का सेशन शुरू होता है तो असल में जो पार्लियामेंट का पहला घंटा होता है उसको हमेशा क्वेश्चन आवर कहा जाता है और जो दूसरा आवर होता है इसको हमेशा जीरो आवर कहा जाता है। तो ये चीज़ बिल्कुल सही है कि जीरो आवर की जो चीज़ है ये एक इंडियन पार्लियामेंट्री इनोवेशन है। जैसे क्वेश्चन आवर जो है ये हमने ब्रिटेन की पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस से उठाया है, लेकिन जो ज़ीरो आवर है ये एक भारतीय संसदीय इनोवेशन है जो कि अक्सर बाकी देशों के, जो बाकी देशों की पार्लियामेंट्स हैं उसको फॉलो नहीं करती हैं। लेकिन ये चीज़ गलत है कि ये रूल्स ऑफ प्रोसीजर में भी इसका जिक्र किया गया है। असल में ज़ीरो आवर का जिक्र रूल्स ऑफ प्रोसीजर में नहीं किया गया है। ऑन द अदर हैंड आपका जो क्वेश्चन आवर है इसका जिक्र रूल्स ऑफ प्रोसीजर में किया गया है। सो, इसके चलते आपका सेकंड स्टेटमेंट भी हो जाएगा false, hence both the statements are incorrect. आपका सही जवाब बन जाएगा बोथ वन एंड टू। क्यों? क्योंकि आपसे इनकरेक्ट चीजें पूछी गई हैं। बात कर लेते हैं क्वेश्चन आवर के बारे में। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सितंबर 23 2020 की यह खबर है इकोनॉमिक टाइम्स के द्वारा, no question hour special Covid arrangements. आपको मालूम होगा इस बार का कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के चलते दोनों ही लोकसभा और राज्यसभा में क्वेश्चन आवर को एक तरीके से निलंबित किया गया कुछ समय के लिए। And private members business during the last monsoon session of parliament, इस चीज़ को भी यहाँ पे सस्पेंड किया गया था। हालांकि ये उतना रेलेवेंट हमारे लिए नहीं है। जीरो आवर का भी यहाँ पे टाइम कट शॉर्ट कर दिया गया था टू थर्टी मिनट्स। सबसे पहले तो देख लीजिए कि सेशंस किस तरीके से चलते हैं, राइट। यहाँ पर देखिए 11 बजे सेशन की शुरुआत होती है और 5 बजे तक सेशन चलता है in the case of Rajya Sabha, यानी कि in the case of upper house, और लोकसभा के केस में सेशन चलता है टिल 6 पीएम। क्लियर है ये बात? नाउ यहाँ पर very very important to note, जो आपका पहला घंटा होता है this is basically given to the question hour, जो दूसरा घंटा होता है this is given to the zero hour. कुछ कुछ चीज़ें इसके बारे में जाननी और भी इंपॉर्टेंट है। जीरो आवर को जीरो आवर इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि असल में ये 12 बजे शुरू होता है, ठीक है, हेंस इसको ये वाला नाम दिया गया है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपको ध्यान देनी है, रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन्ड नहीं है, ये वाला जो है रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन्ड किया गया है। इसके बाद आपका एक घंटे तक होता है लंच पीरियड, और लंच पीरियड के बाद दो बजे के बाद आपका मेन कामकाज शुरू होता है, जब आपके जो बिजनेस होते हैं, सरकारी कामकाज होता है, जो आपका कानूनों को पास करने का कामकाज होता है, बिल को इंट्रोड्यूस करना, उसके ऊपर डिस्कशन डिबेट करना, ये सब चीज़ें यहाँ पर करी जाती हैं। लेकिन राज्यसभा के केस में ये सब चीज़ें पाँच बजे तक होती हैं और लोकसभा के केस में ये सब चीज़ें छः बजे तक चलती हैं।
Now question hour, it is the first hour of a sitting. MPs ask questions to ministers and make them accountable for functioning of their ministries. ठीक है, तो ध्यान देने वाली बात क्या है कि यहाँ पर जो एमपीज हैं, एमपीज कौन होते हैं? एमपीज लेजिस्लेचर का हिस्सा होते हैं। एमपीज किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? एमपीज लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। They are representatives of the people, जनता के प्रतिनिधि होते हैं। ये सवाल पूछते हैं मिनिस्टर से। मिनिस्टर किसको रिप्रेजेंट करते हैं? मिनिस्टर्स रिप्रेजेंट करते हैं एग्जीक्यूटिव को। यानी कि ये जो क्वेश्चन आवर का बनाया गया एक तरीके का सिलसिला है, ये कहीं ना कहीं एग्जीक्यूटिव की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए बनाया गया है टुवर्ड्स द लेजिस्लेचर। आपको मालूम होना चाहिए जुडिशरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव किसी भी लोकतांत्रिक सरकार के तीन अंग होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक दूसरे को एक दूसरे के लिए अकाउंटेबल बनाने के लिए, जवाबदेह बनाने के लिए कई सारे चेक्स एंड बैलेंसेस को इंट्रोड्यूस किया जाता है। तो question hour is a kind of a check and balance. दोनों ही जो हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट हैं वो अपने अपने नियमों को फॉलो करते हैं। ठीक है, आपको बता दिया है, थोड़ी बहुत अलग चीज़ें होती हैं। इंपॉर्टेंट टू नोट, अगर इन केस मान लीजिए ऐसा सवाल आता है कि क्या क्वेश्चन आवर को सबसे पहली बार ऐसा किया गया है कि इसको निलंबित किया गया था, तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। इसके पहले भी उन्नीस सौ बासठ में जब हमारी जंग चल रही थी चीन के साथ, उन्नीस सौ पचहत्तर में और उन्नीस सौ छिहत्तर में जब इमरजेंसी का टाइम था, नाइनटीन नाइन्टी वन में जब हमने आर्थिक अ, बहुत सारे सुधार किए थे, उसके बाद दो हज़ार चार में और दो हज़ार नौ में भी कुछ ऐसे समय आए थे जब हमने क्वेश्चन आवर को यहाँ पर कुछ समय के लिए निलंबित कर दिया था। सो ये चीज़ कहना गलत होगा कि इसको पहली बार सस्पेंड किया गया है। अगर टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस की बात करें, अगेन मैं आपको बता चुका हूं स्टार्ड क्वेश्चन और अनस्टार्ड क्वेश्चन के बारे में। स्टार्ड क्वेश्चन हमेशा ही ओरल आंसर दिया जाता है, अनस्टार्ड क्वेश्चन हमेशा रिटन आंसर दिया जाता है। और क्योंकि ये ओरल आंसर है इसीलिए सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस में ऑल्सो बी फॉलोड। लेकिन अनस्टार्ड क्वेश्चन में क्योंकि आपको जवाब रिटन आंसर में दिया गया है तो no supplementary questions can be asked. लेकिन एक तीसरे टाइप का क्वेश्चन होता है जिसको कि कहा जाता है शॉर्ट नोटिस, नोटिस क्वेश्चंस। UPSC में सवाल इसको लेके भी आ सकता है, इसको लेके भी आ सकता है। शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन को लेके पर्सनली मुझे नहीं लगता कि क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि ये एक थोड़ी सी एक्सेप्शनल सिचुएशन होती है। इसमें क्या है, कोई भी मान लीजिए सदस्य है, कोई भी मान लीजिए सांसद है, उसको कोई क्वेश्चन पूछना है तो वो क्या कर सकता है, वो एक नोटिस दे सकता है of question on a matter of public importance, और ये बोल सकता है कि ये वाला जो क्वेश्चन है ये अर्जेंट कैरेक्टर का है, तो मुझे इसका जवाब ओरली ही चाहिए। लेकिन इसको ये नोटिस जो है दस दिन के अंदर अंदर अगर ये देता है, मान लीजिए इसको, अ, क्वेश्चन पूछना है, ठीक है, तो अगर ये नोटिस दस दिन के अंदर अंदर देता है तभी उसको शॉर्ट नोटिस की क्वेश्चन की कैटेगरी में रखा जाता है।
इस केस में भी जो जवाब है वो ओरल आंसर ही दिया जाता है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है कि टेन डेज़ के अंदर अंदर क्वेश्चन पूछा गया है और ओरल आंसर आपको चाहिए तो उसको शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन का यहाँ पर टैग लगाया गया है। But as I told you ये उतना रेलिवेंट नहीं है, लेकिन जो आपके स्टार्ड क्वेश्चंस हैं और जो आपके अनस्टार्ड क्वेश्चंस हैं ये दोनों के ही दोनों बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंट टॉपिक्स हैं। Coming to zero hour, zero hour again is a very very relevant topic. Zero hour का मैंने आपको पहले ही बता दिया है, वो वाला समय जो कि क्वेश्चन आवर को फॉलो करता है, it is called as the zero hour. It starts around twelve noon, इसीलिए इसको ये वाला नाम दिया गया है। ये एक भारतीय संसदीय इनोवेशन है and it is not mentioned in the rules of procedure. देखिए ध्यान से, अनलाइक द क्वेश्चन आवर, यानी कि क्वेश्चन आवर को मेंशन किया गया है। Members wishing to raise matters during the zero hour need to give notice to the speaker prior to the start of the daily session. तो आपको पहले एक बार सूचना देनी पड़ती है स्पीकर को कि जीरो आवर में हम ये वाले मुद्दे डिस्कस करने वाले हैं, उसी के हिसाब से आपको परमिशन मिलती है, उसी के हिसाब से आप वहाँ पे चर्चा कर सकते हैं। आई होप ये पूरी की पूरी अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी regarding question hour, zero hour and the types of questions. Coming to the next topic, जिसमें कि हम बात करने वाले हैं एंटी डिफेक्शन लॉ यानी कि दल बदल विरोधी कानून के बारे में। Now with reference to anti defection law, consider the following statements. The anti defection law was passed in 1985 through the 52nd amendment to the constitution. I think अभी तक ये सभी जो है आपको याद होना चाहिए और ये वाला क्वेश्चन यूपीएससी ऑलरेडी पूछ चुकी है। I am not able to remember the year, लेकिन मुझे इतनी चीज़ श्योर है कि पिछले छः सालों में यूपीएससी ने एंटी डिफेक्शन लॉ को लेके दो बार सवाल पूछा है। एक बार सवाल ये पूछा था कि कौन से संशोधन के माध्यम से इस कानून को लाया गया था, और एक बार सवाल पूछा था कि ये जो है कौन सी अनुसूची में दिए गए हैं। तो ये भी आपको बता दूं, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो दसवीं अनुसूची है वहां पर इनका जिक्र किया गया है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपका बिल्कुल ट्रू है। The speaker decision is final in case of anti defection and it is not subjected to the judicial review. ठीक है, ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है और इसको लेकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट आती है सुप्रीम कोर्ट की, जिसको कहा जाता है किहोटो होलोहान की जजमेंट। तो किहोटो होलोहान की जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने ये क्लियरली बोल दिया था कि जो स्पीकर जब एंटी डिफेक्शन कानून को लेके कोई भी फैसला ले रहा है तो वो किसी न्यायालय की तरह काम नहीं कर रहा, बल्कि वो एक अधिकरण की तरह काम कर रहा है। And there is a huge huge difference. क्योंकि ये चीज़ कही गई थी कि वो एक अधिकरण की तरह यानी कि ट्राइब्यूनल की तरह काम कर रहा है, इसीलिए उनके द्वारा लिया गया फैसला is subjected to judicial review, यानी कि जुडिशरी न्यायपालिका उस चीज़ का रिव्यू कर सकती है। और अगर जुडिशरी को लगता है कि ये फैसला गलत लिया गया है, बायस तरीके से लिया गया है, ठीक है, तो उस केस में उस फैसले को रिवर्स भी किया जा सकता है। ये वाली जो जजमेंट थी कि होटो होलोहान जजमेंट, इस पर्टिकुलर जजमेंट में इस चीज़ को डिक्लेयर करवाया गया था। आई होप ये चीज़ क्लियर है। So first is correct, second is wrong. आपका सही जवाब आपसे करेक्ट आंसर पूछा गया है तो सही जवाब बन जाता है वन ओनली, राइट। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एंटी डिफेक्शन लॉ की जो चीज़ थी, how Manipur defections put focus on speakers power to disqualify, ये वाली जो पूरी की पूरी खबर है ये जून के महीने में सामने आई थी और काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में भी रही थी। जून 2020 की बात कर रहा हूँ, ठीक है। सो उस टाइम पे इसको लेके काफ़ी ज़्यादा चर्चा हुई थी। मणिपुर के जो स्पीकर हैं वाई खेमचंद, उनका फैसला था टू डिस्क्वालीफाई कांग्रेस के तीन एम एल एज को इन्होंने डिस्क्वालीफाई किया और एक उनकी स्टेट का अकेला टीएमसी का एमएलए था जिसको कि राज्यसभा की इलेक्शन के पहले उन्होंने डिस्क्वालीफाई किया था। इसके चलते ये सवाल उठाए गए कि कहीं स्पीकर अपनी शक्तियों का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं under the anti defection law, ठीक है। तो हमारे लिए ये पूरी की पूरी political controversy is not relevant, लेकिन हमारे लिए इसका जो एकेडमिक एंगल है वो काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट बन जाता है। The anti-defection law was passed in 1985 through the 52nd Amendment. It added the 10th schedule. ये तीनों चीज़ें प्लीज़ इसको आप याद कर लीजिए। 1985, 52nd Amendment and the 10th schedule. Main objective क्या था? To combat the evil of political defections, ठीक है। इसको एक और चीज़ भी कहा जाता है, इसको कहा जाता है हॉर्स ट्रेडिंग। तो हॉर्स ट्रेडिंग को भी बंद करने के लिए ये चीज़ को यहाँ पर शुरू किया गया था। डिस्क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया दिया गया था, यानी कि ऐसा नहीं कि आप जा स्पीकर का जब मन चाहे वो किसी को डिस्क्वालीफाई कर सकता है। इसके कुछ पैरामीटर्स दिए गए थे। देखिए पैरामीटर्स वैसे तीन तरह के मेंबर्स के लिए दिए दिए गए थे। सबसे पहले जो पैरामीटर्स थे वो लागू हो रहे थे पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स के ऊपर। दूसरे तरह के पैरामीटर्स थे वो लागू हो रहे थे इंडिपेंडेंट मेंबर्स के ऊपर, एंड तीसरे तरह के जो पैरामीटर्स थे वो लागू हो रहे थे नॉमिनेटेड मेंबर्स के ऊपर। लेकिन हम यहाँ पे जो आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, a member of a house belonging to any political party, यानी कि हम फिलहाल जो है केवल पहले वाले तरह के ही मेंबर्स के लिए बातचीत कर रहे हैं। दो तरह के डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया इनके लिए दिए गए थे, यानी कि ही voluntarily gives up his membership of such political party. किसी मेंबर ने जानबूझकर अपनी पॉलिटिकल पार्टी की सदस्यता को छोड़ दिया है वॉलंटरीली, जानबूझकर, तो उस केस में उसको एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, ठीक है। ऑब्वियसली मान लीजिए कोई इंसान आज है, उसको लगता है कि आजकल ये पार्टी बहुत ज़्यादा चलन में है तो मैं इसका मेंबर बन के एक बार जो है आगे जाकर इलेक्ट हो जाता हूँ, उसके बाद मैं इसकी मेंबरशिप को छोड़ दूंगा, तो उसने उस पार्टी का इस्तेमाल गलत किया तो ऑब्वियसली उसके ऊपर एडीएल कानून के तहत उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। मान लीजिए कल को ही वोट्स और abstains abstains from voting in such house contrary to any direction issued by the political party, तो उसकी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा दिए गए कुछ दिशा निर्देश थे, उसको उसने मानने से इनकार कर दिया, या फिर उसने कहा कि मैं तो इसके ना तो फेवर में वोट करूंगा ना इसके खिलाफ वोट करूंगा, उस केस में भी यहाँ पर डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है उस इंसान को। हाँ, अगर उस इंसान ने प्रायर परमिशन ले रखी है पार्टी से, उस केस में डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। ये जो दो क्राइटेरियाज हैं, एंड माइंड यू, केवल यही दो क्राइटेरियाज हैं, केवल यही दो क्राइटेरिया हैं जो कि पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स के ऊपर लागू होते हैं। इंडिपेंडेंट मेंबर के ऊपर क्राइटेरिया क्या लागू होता है? अब इंडिपेंडेंट मेंबर क्या होता है? स्वतंत्र सदस्य, यानी कि किसी भी राजनीतिक दल से संबंध नहीं रखता है। ऐसा इंसान, मान लीजिए ये इंसान कल को इलेक्ट होने के बाद कहे कि अब मुझे सो एंड सो पार्टी का हिस्सा बनना है, उस केस में इसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। यानी कि if he wants to become a member of a political party after getting elected, उस केस में उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। नॉमिनेटेड मेंबर के केस में क्या होता है? टाइम पीरियड दिया जाता है सिक्स मंथ्स का। सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर अगर उसने किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लिया तो ठीक है, उसके बाद वो नहीं कर सकता है। अगर उसके बाद वो करता है तो उसको भी डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। नाउ डिस्क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के बाद कुछ एक्सेप्शंस भी दी गई हैं, ये भी आपको जाननी इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए एक मेंबर अपनी पार्टी को छोड़ता है, देखिए हमने यहाँ पे क्या कहा था कि अपनी पार्टी को छोड़ना वॉलंटरीली उसके खिलाफ ये एडीएल लागू हो सकता है, लेकिन अगर वो इस कारण से छोड़ता है कि पार्टी ने मर्जर कर लिया है किसी और पार्टी के साथ, उस केस में ये एंटी डिफेक्शन लॉ उसके ऊपर लागू नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं बात कर रहा हूँ, पार्टी नंबर ए है, पार्टी नंबर बी है। अब पार्टी नंबर ए के जो लोग हैं एक्स, वाई और जेड हैं, ठीक है, मान लीजिए, और यहाँ पर पार्टी ए और पार्टी बी मिलकर एक हो जाती हैं। उस केस में अगर मान लीजिए एक्स इंसान ये बोलता है कि मुझे अब ए पार्टी से अलग होना है, तो उसके खिलाफ एडीएल लागू नहीं होगा। नाउ ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि मर्जर किसे कहा जाता है। मर्जर तब कहा जाता है अगर दो तिहाई सदस्य एक पार्टी के मान जाते हैं कि हम मर्जर करने के लिए तैयार हैं, उस केस में मर्जर जो है वो मंजूर हो जाता है। सो ये एक एक्सेप्शन है, यानी कि यहाँ पर ये वाला रूल लागू नहीं होता है। या फिर एक और एक्सेप्शन है जो कि दिया गया है, मान लीजिए कोई सदस्य है और उसको हाउस का प्रिसाइडिंग ऑफिसर चुन लिया गया है, उस केस में अगर वो अपनी सदस्यता को छोड़ना चाहता है उस पार्टी की तो वो छोड़ सकता है। ये वाला भी प्रोविजन यहाँ पर दिया गया है। The exception has basically been provided in view of the dignity and impartiality to the office of the presiding officer. ठीक है कि आपको यहाँ पे इम्पार्शियल तरीके से काम करना है तो आप ये कर सकते हैं। अगेन दो ही एक्सेप्शंस हैं और यहाँ पर दो ही क्राइटेरियाज हैं पॉलिटिकल पार्टी के लिए। इंडिपेंडेंट मेंबर और नॉमिनेटेड मेंबर के लिए मैंने आपको अलग से क्राइटेरिया बता दिया है। अब स्पीकर के रोल की बात करें एंटी डिफेक्शन की, देखिए कोई भी जो सवाल उठाया जाता है regarding disqualification arising out of the defection, एक और चीज, डिस्क्वालिफिकेशन केवल डिफेक्शन के आधार पर नहीं होती है। अगर आप आर्टिकल नंबर 110 को याद करें तो डिस्क्वालिफिकेशन के और भी कई सारे तरीके होते हैं, लेकिन आर्टिकल नंबर 110 के तहत जो डिस्क्वालिफिकेशन होती है ये करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल प्रेसिडेंट होता है। ये जो फैसला होता है प्रेसिडेंट के हाथ में होता है और प्रेसिडेंट इस फैसले को लेता है in consultation with the election commission. On the other hand अगर डिस्क्वालिफिकेशन डिफेक्शन के आधार पर हो रही है, दल बदल के आधार पर हो रही है, तो फैसला लेने वाली अथॉरिटी होती है presiding officer of the house. इस केस में speaker functions as a quasi judicial authority under the tenth schedule. Quasi judicial या फिर मैंने आपको बताया था एक ट्राइब्यूनल की तरह भी फंक्शन करते हैं स्पीकर, बेसिकली एक कोर्ट की तरह फंक्शन नहीं करते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, स्पीकर का decision is final in case of anti defection, यानी कि स्पीकर ने जो कह दिया वो फाइनल है। लेकिन ये बात भी यहाँ पर सही है as per the Kihoto Hollohan case of 1992 that the verdict जो कि स्पीकर के कहने पर आया है it is subject to judicial review on limited grounds. ठीक है, तो दोनों बातें सही हैं। स्पीकर का डिसीजन फाइनल भी होता है, यानी कि कोई और आके ये नहीं कह सकता कि जी नहीं मैं स्पीकर के डिसीजन को नहीं मानता, ये चीज़ गलत है। हाँ, जुडिशरी आके इंटरवीन कर सकती है ये कहते हुए कि ये जो, जो फैसला लिया गया है ये गलत ग्राउंड्स पे लिया गया है और इसीलिए जुडिशियल रिव्यू के अंडर ये आता है। I hope ये पूरी की पूरी कहानी आपको क्लियर हो गई होगी regarding the anti defection law. Coming to the next topic जो कि है नो कॉन्फिडेंस मोशन का। काफ़ी अच्छा सवाल है, 2014 में सवाल पूछा गया था नो कॉन्फिडेंस मोशन को लेकर और काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज भी हुए थे। डिस्कस कर लेते हैं। No confidence motion can be introduced only in the Lok Sabha. The government of the day has to resign if no confidence motion passes. तो सेकंड स्टेटमेंट तो I am sure आपको मालूम होगा बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। और फर्स्ट स्टेटमेंट भी यहाँ पे बिल्कुल ट्रू है, it can only be introduced in the Lok Sabha, इसको आप राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। सो इसके चलते आपका जो सही जवाब, करेक्ट आंसर पूछा गया है, वो सही जवाब बन जाएगा option number C, both one and two. इसके बारे में बातचीत कर लेते हैं। देखिए, Kerala no confidence motion against the Vijayan government was defeated, और ये वाली जो न्यूज़ है this is approximately I think August महीने की न्यूज़ है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा कब ये हुआ था। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं मोशन पास करवाया गया था against the Vijayan government in the Kerala assembly, लेकिन ये डिफीट हो गया था because 87-40 यहाँ पर जो है इनको प्रॉपर वोटिंग नहीं हो पाई थी, जिसकी वजह से विजयन गवर्नमेंट यहाँ पर रिजाइन नहीं कर नहीं करी थी। सो, देखिए आर्टिकल 75 काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे आता है। आर्टिकल 75 से ही नो कॉन्फिडेंस मोशन एक तरीके से ग्रो करता है। आर्टिकल 75 ये कहता है संविधान का कि जो हमारा मंत्री परिषद है it is collectively responsible to the Lok Sabha. ठीक है, मंत्री परिषद किस चीज़ का हिस्सा है? अगेन जो मैंने आपको पहले समझाया था, मंत्री परिषद एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है। लोकसभा किस चीज़ का हिस्सा है? लेजिस्लेचर का हिस्सा है। तो कहीं ना कहीं एग्जीक्यूटिव is responsible, ठीक है, सामूहिक रूप से ये जिम्मेदार है किसको? लोकसभा को, और ये दिया गया है आर्टिकल नंबर 75 में। एट द सेम टाइम आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि हर एक जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है he is individually responsible to the president as well, ये चीज़ भी दी गई है। खैर उस चीज़ का यहाँ पर कोई मायना नहीं है, लेकिन इस चीज़ का यहाँ पे सिग्निफिकेंस है।
The executive is responsible to the Lok Sabha. अब अगर लोकसभा को लगता है कि जी एग्जीक्यूटिव सही से काम नहीं कर रहा, तो लोकसभा में से कोई भी मेंबर अगर वो चाहे तो यहाँ पर एक नो कॉन्फिडेंस मोशन को शुरू कर सकता है। और इस नो कॉन्फिडेंस मोशन को अगर वो मेंबर्स पास करवा लेते हैं, in that case council of minister को रिजाइन करना पड़ता है एंड जैसे ही सीओएम ने रिजाइन किया वैसे ही जो सरकार होती है वो गिर जाती है या फिर सरकार को इस्तीफा देना पड़ जाता है। ठीक है, the Lok Sabha can remove the ministers from office by passing a no confidence motion. यहाँ पर इसका जो पूरा प्रोसीजर है उसको समझ लेते हैं। It can be moved only in the Lok Sabha and not in the Rajya Sabha. ठीक है, only in the Lok Sabha not in the Rajya Sabha, moved by any member of the house. और इसमें जो rule 198 of the rules of procedure है and conduct of Lok Sabha specifies the procedure for moving a no confidence motion. तो यहाँ पर जो लोकसभा को गवर्न करने वाले के आचरण वाले जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर हैं उसके अनुसार इसके प्रावधान दिए गए हैं। जो सदस्य ने यहाँ पर इस पर्टिकुलर मोशन को पास करवाना है उसको पहले लिखित में नोटिस देना पड़ता है टू द स्पीकर, ठीक है, और ये 10 बजे से पहले देना पड़ता है, तब जाके अगर स्पीकर जो है which will be read out by the speaker in the house, तब जाके ये मोशन जो है वो फाइनली पिक्चर में आता है। इसमें फिर से कुछ प्रोसीजर्स हैं। Minimum of 50 members have to accept the motion, तभी जाकर वो मोशन को एक्सेप्ट किया जाएगा। अदरवाइज अगर मान लीजिए 50 मेंबर्स ने साइन नहीं किया है तो मोशन को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। फिर speaker will announce the date for discussion of the motion. Allotted date has to be within 10 days. 10 दिन के अंदर अंदर वो मोशन जो है जब उसको एक्सेप्ट किया गया 10 दिन के अंदर अंदर उसको उसकी सुनवाई होगी, ठीक है। Else the motion fails and the members who moved the motion will be informed about it. If the government is not able to prove majority, government has to resign. सारी की सारी चीज़ें बहुत ही रेलेवेंट हैं, दोबारा सुन लीजिए। कोई भी मेंबर कर सकता है, केवल लोकसभा में कर सकता है। उसके बाद रूल्स ऑफ प्रोसीजर में इसके प्रावधान दिए गए हैं। 10 बजे के पहले स्पीकर को अनाउंस करना पड़ता है, मेंबर को रिटर्न नोटिस देना पड़ता है, कम से कम 50 मेंबर्स को यहाँ पर लिखित में करना पड़ता है। स्पीकर फिर डेट अनाउंस करेगा, ये भी इंपॉर्टेंट है कि डेट स्पीकर अनाउंस करेगा या प्रेसिडेंट अनाउंस करेगा, याद रखिएगा। 10 दिन के अंदर अंदर मोशन को पिकअप करना ज़रूरी है। अगर नहीं पिकअप होता है तो मोशन फेल हो जाता है, एंड अगर मान लीजिए पिकअप होके पास भी हो जाता है तो सरकार को इस्तीफा देना पड़ जाता है। ये पूरी की पूरी कहानी है regarding the no confidence motion. Simple चीज़ें हैं, लेकिन ये चीज़ें पूछी गई हैं, इसीलिए मैं आपसे डिस्कस डिटेल में कर रहा हूँ। और छोटी-छोटी जो निटी ग्रिटीज़ हैं इनको लेकर भी सवाल पूछे गए हैं, तो ध्यान रखने वाली बात है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज के बारे में। ये वाला जो क्वेश्चन था, ये वाला जो पूरा का पूरा चीज़ हुई थी, ये नवंबर के महीने में सामने आई थी। और यहाँ पर हेडलाइंस हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट इसलिए है बिकॉज ये चर्चा में रहा था। Supreme Court recently gave relief to Arnab Goswami in breach of privilege case for making derogatory remarks against the CM of Maharashtra. देखिए, चीज़ को समझ लीजिए, होता क्या है कि कुछ विशेष अधिकार होते हैं। ये स्पेलिंग गलत है प्रिविलेज का, I am sorry for this, ठीक है।
कुछ विशेष अधिकार होते हैं। विशेष अधिकार दिए गए हैं संसद को और सांसदों को, दोनों को ही दिए गए हैं, ठीक है। क्या कहा मैंने? विशेष अधिकार होते हैं सांसदों के लिए और पार्लियामेंट के लिए। एट द सेम टाइम क्योंकि ये लोग को दिए गए हैं, सिमिलरली एमएलए, एमएलसीज, ठीक है, यानी कि जो विधानसभा के सदस्य हैं या फिर विधान परिषद के सदस्य हैं या फिर जो राज्य विधायिका के लोग हैं, स्टेट लेजिस्लेचर है, उनको भी यहाँ पर विशेष अधिकार दिए गए हैं। दोनों चीज़ों को ध्यान से समझिए कि एक तो इन लोगों को दिए गए हैं, एक तो इन लोगों को दिए गए हैं विशेष अधिकार, और एक पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर को एज एन इंस्टीट्यूशन भी कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं, ठीक है। दोनों के दोनों, क्योंकि ये एक अपने आप में एक संस्थान है, ये एक इंस्टीट्यूशंस हैं, तो इनको भी कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं। अब अगर मान लीजिए पार्लियामेंट को लगता है कि हमारे विशेष अधिकारों का हनन हुआ है, उनका वायलेशन हुआ है, तो उस केस में वो केस करवा सकते हैं किसी भी इंसान के खिलाफ, ठीक है। यहां पर यह केस हुआ था अर्नब गोस्वामी जो कि पत्रकार हैं, उनके खिलाफ in breach of privilege case for making the derogatory remarks against the CM of Maharashtra, जिसके चलते ये केस चल रहा था। उसके बाद ये पूरा का पूरा केस जो है सुप्रीम कोर्ट तक भी चला गया था। लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इसके एकेडमिक एंगल को समझना। Breach of privilege is a violation of any of the privileges, ध्यान से, ऑफ एमपीज या पार्लियामेंट, जो कि आर्टिकल नंबर 105 में दिया गया है, या फिर एमएलएज या both the houses of the state legislatures, जो कि आर्टिकल नंबर 194 में दिया गया है। कोई भी ऐसा आपने काम किया जो कि इस पर्टिकुलर हाउस को ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर को उसका काम करने में बाधा डालता है, तो उसको ब्रीच ऑफ प्रिविलेज की कैटेगरी में रखा जाएगा। ध्यान रखने वाली बात, which is very very important, कोई कानून यहाँ पे नहीं एनैक्ट किया गया है बाय द पार्लियामेंट जो कि डिफाइन करे कि ब्रीच ऑफ प्रिविलेज क्या होती है। ये बेसिकली जो हमने इन चीज़ों को शुरू किया है, ये ब्रिटेन के द्वारा जो पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस परंपराएं बनाई गई थी, उन्हीं को हम यहाँ पर फॉलो करते आए हैं। This is the most important part जो कि आपको इस पेज में ध्यान रखना है। इसके अलावा प्लीज़ ये दोनों आर्टिकल्स को भी याद रखिएगा, this is also very very important. अब जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस हैं इसको दो भागों में तोड़ा गया है, ठीक है। पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस बेसिकली दो भागों में किस तरीके से तोड़ा गया है, एक होती हैं सामूहिक विशेष अधिकार which are enjoyed by each house of parliament collectively, और एक होती हैं मेंबर्स जो कि इंडिविजुअली इंजॉय करते हैं व्यक्तिगत विशेष अधिकार। इनको कहा जाता है कलेक्टिव प्रिविलेजेस, इनको कहा जाता है इंडिविजुअल प्रिविलेजेस। इनको भी आपको ध्यान रखना है। अब कलेक्टिव और इंडिविजुअल प्रिविलेजेस दोनों बहुत अनेक तरह की होती हैं, कुछ कुछ एग्जांपल्स आपके सामने मैं यहाँ पर पेश कर रहा हूँ। कलेक्टिव प्रिविलेजेस यानी कि it can punish the members. It मतलब क्या हुआ, parliament can punish the members, parliament या फिर obviously state legislature. State legislature में आपका दोनों ही आ जाते हैं, फिर भले वो विधानसभा हो, फिर भले वो विधान परिषद हो। ये मेंबर्स को पनिश कर सकता है एज वेल एज आउटसाइडर्स को भी पनिश कर सकता है for breach of its privilege और कंटेम्प्ट बाय रेप्रीमैंड, एडमोनिशन और इम्प्रिजनमेंट, ठीक है। ध्यान देने वाली बात क्या है, ये केवल आउटसाइडर्स के लिए ही लागू नहीं होता। अगर कोई मेंबर भी है, अगर मान लीजिए कोई एमपी है जो कि पार्लियामेंट की निष्ठा के ऊपर किसी प्रकार की चोट पहुंचा रहा है, तो उसको भी पनिशमेंट की जा सकती है। It can exclude the strangers from its proceedings, कि हम नहीं चाहते कि ये इंसान हमारी प्रोसीडिंग में आके बैठे, ठीक है। It has a right to receive immediate information of the arrest, detention etcetera etcetera and release of a member. ये सारे के सारे अधिकार इसके पास होते हैं, और भी कई सारे होते हैं, लेकिन again just to give you a brief idea कि इनको कहा जाता है कलेक्टिव प्रिविलेजेस, जो कि पार्लियामेंट अपने आप में एज एन इंस्टीट्यूशन एंजॉय करता है। सिमिलरली कुछ इंडिविजुअल प्रिविलेजेस होती हैं। They cannot be arrested during the session of the parliament. अब दे कौन है? दे यहां पर आ जाते हैं आपके एमपीज या फिर आपके MLAs या फिर आपके MLCs. They cannot be arrested during session of parliament and 40 days before the beginning and 40 days after the end of a session. Privilege is available only in civil cases and not in criminal cases और preventive detention के केसेस में ये प्रिविलेज लागू नहीं होती है। They have freedom of speech in the parliament, और इनकी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच होती है जो आप जैसे लोगों को और मुझ जैसे लोगों को दिया जाता है उससे बहुत ज़्यादा वाइड होती है। इसका जो दायरा है ये बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। They are also exempted from jury service. They can refuse to give evidence and appear as a witness in a case pending in a court when parliament is in session. तो ये सारे अधिकार इनको दिए गए हैं, इनको कहा जाता है व्यक्तिगत विशेष अधिकार। आई होप थोड़ी अंडरस्टैंडिंग हुई होगी रिगार्डिंग प्रिविलेजेस। ये चीज़ बेसिकली आपसे देखिए, जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेज का क्वेश्चन है ये मेंस में पूछा जा चुका है, प्रीलिम्स में अभी तक नहीं आया है, लेकिन पूछा जा सकता है। फाइनली वीडियो को समाप्त करने से पहले दो छोटी-छोटी चीज़ें आपके साथ कवर करना चाहूँगा। एक होता है विप, ठीक है। विप क्या होता है, विप को ध्यान से सुनिए। देखिए विप क्या होता है ना, एक अधिकारी को नियुक्त किया जाता है किसी भी राजनीतिक दल के द्वारा। इसका मेन पर्पस क्या है, इसका मेन जो पर्पस है, उद्देश्य है, वो बेसिकली ये है कि मान लीजिए हम किसी पॉलिटिकल पार्टी की बात करते हैं, मान लीजिए मैं बात कर रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी एक्स वाई जेड की। एक्स वाई जेड ने एक पर्टिकुलर इंसान को, इंसान नंबर ए को इन्होंने विप के रूप में अपॉइंट कर दिया। तो इंसान नंबर ए ये देखेगा कि एक्स वाई जेड के जो मेंबर्स हैं, member number one, member number two, member number three, क्या ये सही टाइम पर पार्लियामेंट में आते हैं या नहीं आते हैं, क्या ये आ भी रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, अटेंडेंस हो रही है नहीं हो रही है, ठीक है, इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है विप। तो यानी कि एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टी के अंदर अनुशासन बनाने का काम किसका है, पार्टी के विप का है। केवल अनुशासन का ही नहीं है। मान लीजिए पार्टी में कुछ ऐसी बातें चलने लग गई हैं कि party number, party X Y Z का जो एक इंसान है वो बोलता है कि मैं पार्टी से आजकल खुश नहीं हूं क्योंकि पार्टी मेरी बातें नहीं सुन रही है, एंड सो एंड सो, ठीक है।
तो विप का ये अधिक, विप का यहाँ पर ये काम है, जिम्मेदारी ये भी है कि वो इस चीज़ को इंश्योर करे, इस चीज़ का आश्वासन दे कि मैं इन सभी चीज़ों की जो है आपकी ग्रीवेंसेस को सुनने को तैयार हूँ और पूरी की पूरी पार्टी को जो है एक ही रास्ते में, एक ही तरफ में सपोर्ट करवाने के लिए मैं काम करूँगा। तो डिसिप्लिन इंश्योर करवाना, पूरे के पूरे पार्टी का जो विचारधारा है उसको सेम रखना, ये सारा का सारा काम कहीं ना कहीं पार्टी के विप का होता है। ये वाला जो सिस्टम है ये भी हमने ब्रिटेन की पार्लियामेंट्री सिस्टम से ही उठाया है। पार्टी के विप के बारे में ना तो रूल्स ऑफ प्रोसीजर में कहीं पे मेंशन है, ना कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे कुछ मेंशन है, ना इसको लेकर कोई कानून है, कोई स्टैट्यूट नहीं है। तो ये केवल और केवल एक ब्रिटेन पार्लियामेंट्री सिस्टम से उठाया हुआ एक विचार है, एक कॉन्सेप्ट है, जिसको कि हम आज भी फॉलो करते आ रहे हैं। ठीक है, इसके बाद होता है office of profit, very very important topic आपके सामने है। अगला जो क्वेश्चन है वो UPSC CSE 2019 में पूछा गया था ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का। इसका जवाब आपको हमें कमेंट सेक्शन में देना है, राइट। और ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको बताया 105 और एक सौ चौरानवे, 105 और एक सौ चौरानवे आपके ये वाले आर्टिकल्स हैं प्रिविलेज वाले। सिमिलरली यहाँ पर आपके जो आर्टिकल्स बन जाते हैं वो हैं 102 एंड 191। 102 क्लॉज 1, 191 क्लॉज 1, ये बेसिकली दिए गए हैं कि अगर कोई एमपी है या अगर कोई एमएलए है, ठीक है, तो एमपी के लिए 102 है, एमएलए के लिए 191 है। He is barred from holding any office of profit under the central और द स्टेट गवर्नमेंट, कि ये कोई लब, अ, क्या कहते हैं, लाभ का पद नहीं होल्ड कर सकता है अंडर द सेंट्रल और द स्टेट गवर्नमेंट। इसको लेके बहुत लंबी चौड़ी डिस्कशन है कि क्या ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होता है, कौन सी एग्जेम्पशंस होती हैं, क्राइटेरिया क्या है किसी भी ऑफिस को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट डिक्लेयर करने का। ये बहुत सारी डिस्कशंस, डिबेट सुप्रीम कोर्ट में हो चुकी हैं, लेकिन आज भी इस चीज़ को लेकर क्लैरिटी नहीं है। अलग-अलग राज्य सरकारों ने अपने अलग-अलग कन्वीनियंस के हिसाब से, सहूलत के हिसाब से ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को डिफाइन किया हुआ है। एक चीज़ को ध्यान रखने वाली बात यह है कि इस पर्टिकुलर चीज़ की डेफिनेशन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दी गई है, ठीक है, इस चीज़ को प्लीज़ ध्यान रखिएगा। और इसी जो सेकंड पॉइंट के आधार पर केवल अगर आपको इतना भी मालूम होता तो इस क्वेश्चन को आप बहुत ही आसानी से जवाब दे पाएंगे, ठीक है। खैर, फिर भी इस क्वेश्चन का जवाब हमें कमेंट सेक्शन में दीजिए। वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं, लेकिन जाने से पहले बताना चाहूँगा, Unacademy आप सभी लोगों के लिए लेकर आया है कॉम्प्रिहेंसिव UPSC CSE का जीएस कोर्स, जिसके माध्यम से आप घर बैठकर अपनी तैयारी को काफ़ी आगे बढ़ा सकते हैं। इसमें 31 मार्च 2021 के पहले पहले Unacademy आपके लिए स्पेशल ऑफर भी लेकर आया है, जिसमें कि अगर आप Subscription लेते हैं एक साल का तो उसमें आपको 4 महीने एक्स्ट्रा मिलते हैं, यानी कि आपको 12 महीने की जगह टोटल 16 महीने की Subscription यहाँ पर मिल जाती है। 12 महीने का कॉस्ट में आपको 16 महीने की Subscription प्रोवाइड करवाई जा रही है। इसका मकसद क्या है? मकसद है अगले साल का प्रीलिम्स, यानी कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं 2022 के प्रीलिम्स की, Subscription अभी से लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, क्योंकि जो वैलिडिटी है वो 2022 तक चलाई जाएगी। इसमें आपके लिए दो तरह के कोर्सेज हैं, आइकॉनिक कोर्स और प्लस कोर्स।
दोनों ही कोर्सेज अपनी सूटेबिलिटी के अनुसार आप चूज़ कर सकते हैं, जो आपको ठीक लगता है वो आपको लेना चाहिए। आइकॉनिक कोर्स में आपको पर्सनल मेंटरिंग प्रोवाइड करवाई जाएगी, साथ में mains question answer writing practice भी आपकी करवाई जाएगी। इसमें अगर आप ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो स्ट्रेट अवे टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल सकता है। अगर आप एक साल का Subscription परचेज करते हैं तो आपको ये उनचास पाँच सौ की जगह पड़ेगा फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड, और अगर आप आइकॉनिक का परचेस करते हैं तो सेवेंटी फोर पाँच सौ की जगह आपको पड़ेगा सिक्सटी सेवन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ का। लेकिन आपको ये वाला कोड यूज़ करना है ANIUPSC के नाम से। इसके साथ ही में अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं which is SSC, bank, railways या फिर स्टेट पीसीएस, तो उस केस में भी आप ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करके इन प्राइसेस की जगह इन प्राइसेस पे कोर्सेज को परचेज कर सकते हैं। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.